नमस्कार, मैं हूं दिव्या, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है 24 फरवरी, दिन शनिवार। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। बिहार विधान परिषद की 11 सीटों पर मार्च में चुनाव। Magh Purnima का व्रत आज। बिहार के Akash Deep ने England के खिलाफ चौथे टेस्ट मैच में किया कमाल। Patna High Court ने फर्जी डिग्री वाले शिक्षकों की मांगी रिपोर्ट। के के पाठक ने सक्षमता परीक्षा को लेकर दी जानकारी। विदेश जाने वाले बिहारियों की संख्या में आई कमी। सांप के काटने से नहीं होगा जान को खतरा। इसके साथ ही बढ़ते अब तक के 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। NTPC में Deputy Manager और Assistant Manager के पदों पर निकली भर्ती। कई विभागों में Deputy Manager और Assistant Manager के पदों पर केंद्रीय सार्वजनिक क्षेत्र की कंपनी NTPC लिमिटेड द्वारा भर्ती निकाली गई है, जहां Deputy Manager के पद पर 110 और Assistant Manager के पद पर 20 भर्ती की जाएगी। इच्छुक उम्मीदवार इसके आधिकारिक वेबसाइट ntpc.co.in पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। आवेदन करने की अंतिम तारीख 8 मार्च 2024 निर्धारित की गई है। इन पदों पर चयनित उम्मीदवारों के वेतन की बात करें तो जिन भी उम्मीदवारों का चयन Deputy Manager के पद के लिए होगा उनका वेतन सत्तर हजार रुपए से लेकर दो लाख रुपए तक होगा। वहीं Assistant Manager के पदों पर साठ हजार रुपए से लेकर एक लाख अस्सी हजार रुपए तक दिए जाएंगे। इन पदों पर शैक्षणिक योग्यताएं और अन्य पात्रताएं आप इसके अधिसूचना और आधिकारिक वेबसाइट पर देख सकते हैं। बिहार विधान परिषद की 11 सीटों पर मार्च में चुनाव। बिहार विधान परिषद की 11 सीटों पर चुनाव की डेट सामने आ गई है। इसकी तैयारी पूरी हो चुकी है। 21 मार्च को मतदान की प्रक्रिया होगी। वहीं 4 मार्च को नोटिफिकेशन जारी किया जाएगा। 11 मार्च को नामांकन का आखिरी दिन है। आपको बता दें कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार, राबड़ी देवी का भी कार्यकाल पूरा हो रहा है। इनके अलावा मंगल पांडे, खालिद अनवर, प्रेमचंद्र मिश्रा, संतोष कुमार सुमन, सैयद शहनवाज हुसैन, संजय पासवान, रामेश्वर महतो आदि का भी कार्यकाल खत्म हो रहा है। संजय झा का भी कार्यकाल पूरा होने जा रहा, लेकिन ये राज्यसभा के सदस्य चुने गए हैं, इस कारण उनकी सीट भी खाली हो चुकी है। कुल 11 सीटों पर के लिए 21 मार्च को चुनाव होगा। बिहार के Akash Deep ने England के खिलाफ चौथे टेस्ट मैच में किया कमाल। भारत और England के बीच रांची के जेएनसीए स्टेडियम में चौथा टेस्ट मैच खेला जा रहा है। इसमें बिहार के Akash Deep ने भारत को एक अच्छी शुरुआत दिलाने में मदद की है। इन्होंने पहले ही स्पेल में 34 रन देकर 3 विकेट को अपने नाम किया है। Akash Deep के लिए रांची टेस्ट ड्रीम डेब्यू साबित हुआ। इन्होंने इसमें एक अच्छी गेंदबाजी की है। आपको बता दें कि Akash Deep रोहतास जिले के शिवसागर प्रखंड के बड्डी गांव के निवासी हैं। Akash Deep की सफलता के बाद उनके गांव में जश्न का माहौल है। चौथे टेस्ट के पहले दिन England ने 7 विकेट खो दिया है। फिलहाल England की टीम ने 302 रन बनाए हैं। जो रूट ने एक जो रूट ने 100 रन बनाए हैं। ये क्रीज पर डटे हुए हैं। ओली रॉबिन्सन इनका साथ दे रहे हैं।
Magh Purnima का व्रत आज आज Magh Purnima मनाई जा रही है। इस दिन सत्यनारायण पूजा, देवी लक्ष्मी और चंद्रदेव की पूजा का विशेष महत्व होता है। वहीं मान्यता के मुताबिक इस दिन पूर्व में गंगा स्नान करना चाहिए। इस कारण आज सैकड़ों लोग गंगा में डुबकी लगाएंगे। इसके बाद भगवान भास्कर को अर्घ्य देंगे। वहीं यदि गंगा स्नान संभव नहीं हो तो पानी में गंगा जल मिलाकर भी स्नान किया जाता है। Magh Purnima के दिन दान का भी विशेष महत्व है। इस दिन फूल, पान, सुपारी, मौली, रोली आदि चीजें भगवान को चढ़ाना चाहिए। अंत में आरती और प्रार्थना की जाती है। कई लोग इस दिन शाम को चंद्रमा को अर्घ्य देते हैं। Bihari Pehchaan में आज हम बात करेंगे आरसी प्रसाद सिंह के बारे में। इनका जन्म 19 अगस्त वर्ष 1911 में Bihar के samastipur जिले में हुआ था। ये भारत के एक प्रसिद्ध कवि, कथाकार और एकांकीकार के रूप में जाने जाते हैं। इनकी गिनती Bihar के श्रेष्ठ कवियों में होती है। इन्होंने हिंदी साहित्य में कई रचनाएं की हैं। इनके द्वारा लिखी गई कविताओं में आजकल, कलापी, आरसी, जीवन और यौन, नई दिशा आदि शामिल है। इनके द्वारा लिखी गई प्रसिद्ध कहानियों में पंचपल्लव, काल रात्रि, खोटा सिक्का, एक प्याला चाय आदि शामिल है। इनके क्षेत्र में सर्वश्रेष्ठ योगदान के लिए कई पुरस्कारों से भी इन्हें सम्मानित किया गया है, जिनमें साहित्य अकादमी पुरस्कार शामिल है। इंटर की कॉपी का मूल्यांकन कार्य जल्द होगा पूरा। इंटर की कॉपी का मूल्यांकन कार्य जल्द पूरा हो जाएगा। कॉपियों के मूल्यांकन की प्रक्रिया शुरू हो चुकी है। इसे 4 March तक पूरा करने का लक्ष्य रखा गया है। उम्मीद की जा रही है कि होली से पहले 20 March को परीक्षा के परिणाम की घोषणा कर दी जाएगी। मालूम हो कि उत्तर पुस्तिकाओं के मूल्यांकन के लिए patna में 7 केंद्र बनाए गए हैं, जबकि पूरे राज्य में 200 से अधिक केंद्रों का निर्माण कार्य किया गया है। जानकारी के अनुसार राज्य में शिक्षकों की संख्या में बढ़ोतरी हुई है। इन्हें मूल्यांकन के कार्य में लगा दिया गया है। मूल्यांकन काम एक पाली में सुबह 9 बजे से शाम के 5 बजे तक पूरी की जाएगी। Bihar में इक्कीस हजार से अधिक वोटर की उम्र 100 साल से अधिक। Bihar में चुनाव के मतदान प्रतिशत में बढ़ोतरी हुई है। चुनाव आयोग के अनुसार राज्य में इक्कीस हजार से ज्यादा वोटरों की उम्र 100 साल से ज्यादा है। चुनाव आयोग की रिपोर्ट में ये बात निकलकर सामने आई है। मालूम हो कि राज्य में कुल मतदाताओं की संख्या सात करोड़ चौसठ लाख है। इनमें से दो करोड़ से अधिक लोगों की उम्र 30 साल से कम है। वहीं वहीं लोकसभा चुनाव में 9 लाख से अधिक नए वोटर वोट करेंगे। वहीं चुनाव आयोग ने लोगों से वोट करने की अपील की है। राज्य में शांतिपूर्ण ढंग से चुनाव हो, इसके लिए कई तरह की तैयारी की जा रही है। Patna High Court ने फर्जी डिग्री वाले शिक्षकों की मांगी रिपोर्ट। Patna High Court ने फर्जी डिग्री के आधार पर नियुक्त शिक्षकों की मामले में सुनवाई की है। रंजीत पंडित की जनहित याचिका पर चीफ जस्टिस के वी चंद्रन की पीठ ने सुनवाई की। इस मामले में राज्य सरकार और राज्य निगरानी विभाग को कार्रवाई की रिपोर्ट प्रस्तुत करने के लिए कहा गया है। कोर्ट ने सरकार को 2 सप्ताह का समय दिया है। आपको बता दें कि ये मामला कई दिनों से चल रहा था, लेकिन जांच रिपोर्ट धीमी रही। इसके बाद कोर्ट ने समय सीमा का निर्धारण किया। इसके तहत शिक्षकों को अपनी डिग्री व अन्य कागजात प्रस्तुत करने के लिए कहा गया है। तय समय के तहत कागजात और रिपोर्ट नहीं देने वाले शिक्षकों के खिलाफ कार्रवाई का आदेश है। फिलहाल 1000 से अधिक शिक्षकों की रिपोर्ट उपलब्ध नहीं है।
Bihar में 30 शहरों में मकान बनाने के नियम में बदलाव। Bihar में 30 शहरों के ग्रामीण इलाकों में मकान बनाने के नियम में बदलाव किया गया है। आवासीय विभाग ने 30 शहरों के प्लानिंग एरिया के तहत आने वाले ग्राम पंचायतों में बिल्डिंग बायलॉज के प्रावधान को लागू कर दिया है। इसके बाद अब बिल्डिंग लेआउट नक्शा पास कराने से जुड़े मुख्य कार्यपालक सीईओ के समक्ष आवेदन देना होगा। नक्शे को पास कराने के लिए उन्हें सक्षम प्राधिकार के रूप में चयनित किया गया है। इसके बाद अब मुखिया नक्शे को पास नहीं कर सकेंगे। पहले ये अधिकार मुखिया के पास होता था। बिल्डिंग बायलॉज के तहत भवनों के निर्माण की मंजूरी मिलेगी। ग्राम पंचायतों में भवन या लेआउट योजना के नक्शे की स्वीकृति मुख्य कार्यपालक पदाधिकारी की ओर से दी जाएगी। के के पाठक ने सक्षमता परीक्षा को लेकर दी जानकारी। शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव katihar पहुंचे। यहाँ वह कोढ़ा मूसापुर प्रखंड शिक्षा एवं प्रशिक्षण संस्थान में पहुंचे। प्रशिक्षण ले रहे शिक्षकों को संबोधित करते हुए उन्होंने कहा कि मामूली सक्षमता परीक्षा देने के बाद शिक्षकों को राज्यकर्मी का दर्जा मिल जाएगा। के के पाठक ने कहा कि Bihar में 50 प्रतिशत बच्चे अब भी अपने कक्षा के अनुसार दक्ष नहीं है। ऐसे में शिक्षक छुट्टी होने के बाद ऐसे कमजोर बच्चों को मिशन दक्ष के तहत विशेष रूप से शिक्षा प्रदान करें, इससे बेहतर परिणाम देखने को मिल सकते हैं। शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव ने आठवीं कक्षा के बच्चे के द्वारा हिंदी विषय का एक पन्ना भी नहीं पढ़ने पर चिंता जाहिर की है। पटना के Marine Drive में मिलेगी फूड कोर्ट सहित कई सुविधा। पटना का Marine Drive अब और सुंदर होने वाला है। इसको लेकर पथ निर्माण में मंत्री विजय कुमार सिन्हा ने कहा है कि जेपी गंगा पथ समग्र उद्यान योजना के अंतर्गत दीघा से गांधी मैदान के बीच जेपी गंगा पथ के दोनों ओर भूमि का विकास किया जाएगा। यहाँ नब्बे प्रतिशत भाग पर पेड़ पौधे लगेंगे। इस इलाके को हरा भरा किया जाएगा। वहीं 10 प्रतिशत भाग में मूलभूत सुविधाओं के साथ food court, river front, cycle track, वानस्पतिक उद्यान, वॉकिंग ट्रैक, पार्किंग आदि की व्यवस्था की जाएगी। इसके बाद का Marine Drive का लुक बदल जाएगा। जेपी गंगा पथ पर बना पार्क आधुनिक होगा। कई जगहों पर सेल्फी पॉइंट भी बनाए जाएंगे। हॉस्पिटल की जमीन पर अवैध कब्जे को लेकर कार्रवाई का आदेश। बिहार विधानसभा के सदस्य पवन कुमार यादव ने अस्पतालों में जमीन पर अतिक्रमण को लेकर सदन में सवाल किया है। इसके बाद उप मुख्यमंत्री सह सम्राट चौधरी एक्शन मोड में आ गए हैं। उन्होंने इस पर तुरंत कार्रवाई का आदेश दिया है। सम्राट चौधरी ने कहा है कि अस्पतालों की जमीन पर अवैध कब्जे और अतिक्रमण को तुरंत खाली करवाना चाहिए। इसे लेकर जिलाधिकारी को आदेश दिया गया है कि अतिक्रमण हटाने के साथ ही कहा गया है कि इसके बाद आगे की कार्रवाई के लिए विभाग को तुरंत सूचित किया जाए। उप मुख्यमंत्री ने जानकारी दी है कि वे इसे लेकर डीएम से खुद बातचीत करेंगे। विदेश जाने वाले बिहारियों की संख्या में आई कमी। Bihar के लोगों में विदेश जाने के क्रेज में कमी आई है। दरअसल पासपोर्ट आवेदन में पचास हजार तक की कमी देखने को मिली है। खासकर कोरोना महामारी के सामने आने के बाद ये कमी दर्ज हुई है। पिछले एक साल में इसमें पांच हजार की कमी हुई है। क्षेत्रीय कार्यकाल पटना में साल 2022 की तुलना में साल 2023 में पासपोर्ट और अन्य दस्तावेज बनाने के लिए ग्यारह फीसदी कम आवेदन आए हैं। साल 2022 में चार लाख पचपन हजार लोगों ने आवेदन किया था। इसके बाद साल 2023 में चार लाख पाँच हजार लोगों ने आवेदन किया है। निष्पादन की दर भी धीमी हो गई है। इस कारण राजस्व में भी नौ फीसदी की कमी दर्ज की गई है।
एसएससी की नई वेबसाइट हुई लॉन्च। एसएससी की नई वेबसाइट लॉन्च हुई है। इसमें वन टाइम रजिस्ट्रेशन किया जा सकता है। कर्मचारी चयन आयोग की वेबसाइट सत्रह फरवरी से लाइव हो चुकी है। इस वेबसाइट पर लॉगिन करके आसानी से एसएससी से जुड़े परीक्षा के डिटेल लिए जा सकते हैं। इस नए प्लेटफॉर्म के ज़रिए पुराने प्लेटफॉर्म पर एक्सेस संभव है। नई website S S C dot G O V dot in है। वहीं पुरानी website S S C dot N I C dot in है। एसएससी की नई वेबसाइट पर वन टाइम रजिस्ट्रेशन करना होगा। इसके लिए पहले से कैंडिडेट सेक्शन में जाकर अंडर स्पेशल सेक्शन को सिलेक्ट करना है। इसमें ओटीआर को भरने के तरीके की जानकारी मिल जाएगी। साथ ही रजिस्ट्रेशन के लिए नई वेबसाइट पर रजिस्टर लिंक पर क्लिक करना होगा। इसके बाद पर्सनल डिटेल को भरकर 11 दिन के अंदर रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया को पूरा करना होगा। बिहार में किसान को खेती के लिए मिले 16 अवार्ड। बिहार के पूर्णिया ज़िले के रानी पतरा के किसान ने खेती में कमाल कर दिया है। ये किसान खेती के टॉपर स्टूडेंट रहे हैं। इनका नाम शशि भूषण सिंह है। इन्होंने जैविक खेती की है। ये एक प्रगतिशील किसान है। इन्हें खेती के लिए 16 अलग अलग पुरस्कार मिले हैं। इन्हें राज्यपाल ने ये पुरस्कार दिया था। खेती में ये हर बार कुछ नया करने की कोशिश में लगे हैं। इस कारण ये अच्छा मुनाफा भी कमाते हैं। इनके खेत में हरी सब्ज़ी, मौसमी फल के साथ साथ कई तरह की गोभी नज़र आते हैं। पच्चीस सालों में ये खेती से जुड़े हुए हैं। साथ ही अन्य किसानों को खेती की ट्रेनिंग भी दे रहे हैं। शुरुआत से इन्होंने खेती में कुछ नया करने की कोशिश की थी। इसके लिए इन्होंने कृषि कॉलेज और कृषि विश्वविद्यालय की भी मदद दी है। इसका अच्छा रिज़ल्ट भी निकलकर सामने आया है। प्रदेश में साफ़ रहेगा आज का मौसम। प्रदेश के कई हिस्सों में बारिश के कारण अभी से ही सड़कों पर जल जमाव की स्थिति देखने को मिली। हालाँकि अब धूप निकलने से लोगों को राहत मिली है, लेकिन एक बार फिर से आने वाले चार से पाँच दिनों में पश्चिमी विक्षोभ के प्रभाव से हल्की बारिश की स्थिति बन सकती है। लेकिन प्रदेश में आज का मौसम शुष्क रहने वाला है। मौसम को लेकर आज प्रदेश विभाग द्वारा कोई चेतावनी नहीं दी गई है। प्रदेश का अधिकतम तापमान 26 से 28 डिग्री की संभावना है। वहीं प्रदेश का न्यूनतम तापमान 12 से 14 डिग्री के बीच रह सकता है। आने वाले तीन से चार दिनों में मौसम में कोई विशेष परिवर्तन की संभावना नहीं है। Darbhanga Airport के सिविल टर्मिनल के लिए टेंडर की प्रक्रिया पूरी। लंबे इंतज़ार के बाद Darbhanga Airport के सिविल टर्मिनल के लिए टेंडर की प्रक्रिया पूरी हो गई है। नया स्थायी टर्मिनल को लेकर लेआउट पहले से ही तैयार कर लिया था। पाँच करोड़ की लागत से इसे बनाया जाएगा। इसके लिए दो सालों का समय निर्धारित है। इसके लिए उड्डयन मंत्रालय को राज्य सरकार ने 80 एकड़ की ज़मीन सौंपी है। कहा जा रहा है कि Darbhanga Airport के निर्माण के बाद लाखों लोगों को इससे फ़ायदा पहुंचेगा। ज़िले के आसपास के लोगों को भी इससे फ़ायदा मिलेगा। यहाँ सालाना बयालीस लाख लोगों के ठहरने की क्षमता होगी। चौबीस एकड़ के अतिरिक्त ज़मीन पर रनवे का विस्तार किया जाएगा। बिहार विधानसभा के नए उपाध्यक्ष चुने गए नंद नारायण यादव। नंद नारायण यादव बिहार विधानसभा के नए उपाध्यक्ष चुने गए हैं। इसके बाद बिहार के सीएम नीतीश कुमार ने इन्हें बधाई दी है। इन्हें सर्वसम्मति से बिहार विधानसभा का दसवां अध्यक्ष चुना गया है। उप मुख्यमंत्री सम्राट चौधरी के साथ ही पक्ष और विपक्ष के नेताओं ने इन्हें बधाई दी है। नंद नारायण यादव को सीएम नीतीश कुमार का करीबी नेता माना जाता है। इन्होंने गुरुवार को उपाध्यक्ष के पद के लिए नामांकन किया था। इसके बाद विधानसभा के अध्यक्ष ने उनके प्रस्ताव के नाम की घोषणा की, साथ ही इन्हें निर्वाचित घोषित किया। आपको बता दें कि नंद नारायण यादव के पहले इस पद पर महेश्वर हजारी कार्यरत थे। इन्होंने अपनी इच्छा से अपने पद से त्याग पत्र दिया था, जिसके बाद ये पद खाली हो गया था। वहीं नरेंद्र नारायण यादव ने जीत के बाद सभी को अपना आभार प्रकट किया है। बक्सर में तेजस्वी यादव ने भाजपा पर बोला हमला। बिहार विधानसभा के नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव जन विश्वास यात्रा के दौरान बक्सर पहुंचे। यहां उन्होंने किला मैदान में लोगों को संबोधित किया, साथ ही बीजेपी पर जमकर हमला बोला। उन्होंने कहा कि भाजपा वॉशिंग मशीन है, लेकिन ये डस्टबिन भी है। जितने भी लोग हैं ये उसमें इसे शामिल कर रही है। महागठबंधन की सरकार ने लाखों लोगों को रोजगार दिया है, साथ ही लाखों लोगों को नौकरी भी मिली है। महागठबंधन की सरकार ने ही नियोजित शिक्षकों को राज्यकर्मी का दिला, दर्जा दिलाने का काम किया है। तेजस्वी यादव ने कहा कि सीएम नीतीश कुमार से बिहार नहीं चल रहा है। तेजस्वी यादव की इस रैली में राजद सांसद मनोज झा सहित महागठबंधन के विधायक मौजूद थे। सांप के काटने से नहीं होगा जान को खतरा। सांप के काटने से अब लोगों को जान का खतरा नहीं होगा। दरअसल भारतीय विज्ञान संस्थान यानी आईआईएससी के वैज्ञानिकों ने एक सिंथेटिक ह्यूमन एंटीबॉडी का निर्माण किया है। ये अत्यधिक विषैले सांप के विष का असर खत्म कर देता है। इस कारण सांप के काटने के बाद भी लोगों की जान को जाने का खतरा नहीं होता। कोबरा किंग, कोबरा क्रेट और ब्लैक माम्बा के जहर से भी लोगों की रक्षा संभव हो जाएगी। कहा जा रहा है कि पहली बार भारत में सांप के जहर के लिए एंटीबॉडी को बनाने की इस तरह की विशेष रणनीति का प्रयोग हुआ है। वहीं बता दें कि देश भर में हर साल लाखों लोगों की सांप काटने के कारण जान जाती है। विश्व स्वास्थ्य संगठन के अनुसार हर साल करीब पांच मिलियन लोगों की इस कारण से जान चली जाती है। कई कारणों से दर्ज है भारत के इतिहास में आज की तारीख। आज के दिन वर्ष सत्रह सौ उनचालीस में करनाल में हुए युद्ध में फारस पर सत्तासीन तुर्क नादिर शाह ने मुगल शहंशाह आलम की भारतीय सेना को हरा दिया था। आज के दिन वर्ष अठारह सौ बाईस में दुनिया के पहले स्वामी नारायण मंदिर का अहमदाबाद में उद्घाटन हुआ था। आज के दिन वर्ष दो हज़ार एक में पाकिस्तान भारत से परमाणु निवारण के लिए वार्ता को तैयार हुआ था। आज के ही दिन वर्ष दो हज़ार आठ में मुंबई की सगुन साराभाई ने जोहान्सबर्ग में मिस इंडिया वर्ल्ड वाइड का खिताब जीता था। आज के दिन वर्ष दो हज़ार नौ में केंद्र सरकार ने सेवा के उत्पाद शुल्क में कटौती की घोषणा की थी। आज की वायरल खबर में हम बात करेंगे घर बैठे फ्री में पाए मेडिकल परामर्श के बारे में। इंटरनेट के जमाने में कई ऐसी चीजें हैं जो वायरल होती रहती हैं। कई खबरें सही होती हैं तो कई खबरें फर्जी भी होती हैं। ऐसे में कौन सी खबरें सही और कौन सी गलत, इसका पता लगाना बहुत जरूरी हो जाता है। इसी कड़ी में घर बैठे मुफ्त में मेडिकल परामर्श की सुविधा देने की खबर सामने आई है। ये सुविधा लोगों को e Sanjeevani OPD free tele consultation system के माध्यम से देने की बात कही जा रही है और बताया जा रहा है कि इसके माध्यम से आप घर बैठे ही अपने फोन या लैपटॉप पर डॉक्टर से मेडिकल परामर्श ले सकते हैं। आपको बता दें कि ये खबर एकदम सही है। ई संजीवनी के जरिए आम लोगों को घर बैठे वाकई इस तरह के मेडिकल परामर्श की सुविधा दी जा रही है, जिसका फायदा आप भी उठा सकते हैं।
व्हाट्सएप को इस्तेमाल करने वाले करोड़ों यूजर हैं। इन यूजर्स की सुविधा और उनकी प्राइवेसी का व्हाट्सएप खास ध्यान रखता है। इसी कड़ी में व्हाट्सएप अपने यूजर के लिए एक और नया फीचर लेकर आया है। इस नए फीचर से व्हाट्सएप की प्राइवेसी पहले से और भी ज्यादा सिक्योर हो जाएगी। दरअसल इस नए फीचर के तहत अब कोई भी आपके व्हाट्सएप के डीपी का स्क्रीनशॉट नहीं ले पाएगा, ना ही उसे डाउनलोड कर सकेगा। यानी अब इस नए फीचर की मदद से आपके डीपी पर रेस्ट्रिक्शन लगे रहेंगे। हालांकि व्हाट्सएप ने अपने इस नए फीचर को सभी के लिए रोल आउट नहीं किया है। टेस्टिंग पूरी होने के बाद इस नए फीचर को सभी के लिए व्हाट्सएप जल्द ही रोल आउट कर देगा। सेंसेक्स निफ्टी की हुई फ्लैट क्लोजिंग। सेंसेक्स निफ्टी की फ्लैट क्लोजिंग देखने को मिली है। शेयर बाजार में कंसोलिडेशन सामने आया है। मिड मैप और स्मॉल मैप शेयरों में खरीदारी हुई है। रियलिटी के साथ ही फार्मा के शेयरों में खरीदारी हुई। बैंकिंग, एफएमसी और पीएसआई शेयरों पर दबाव देखने को मिला। पीएसयू बैंक के शेयर लुढ़क गए। बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज पंद्रह दशमलव चार चार अंक यानी दो फीसदी गिरावट के साथ बंद हुआ है। दूसरी ओर निफ्टी में चार दशमलव सात पांच यानी शून्य दो प्रतिशत की गिरावट देखने को मिली है। ये बाजार ये बाईस हजार दो सौ बारह दशमलव सात शून्य के स्तर पर बंद हुआ है। बाईस फरवरी को बाजार हरे निशान पर बाईस फरवरी को बाईस फरवरी को बाजार हरे निशान पर बंद हुआ। एनएसपी खाते में आधार का वेरिफिकेशन जरूरी। एनएसपी खाते में आधार का वेरिफिकेशन जरूरी हो जाएगा। एक अप्रैल से ये नई व्यवस्था लागू हो जाएगी। पीएफआरडीए ने आधार का वेरिफिकेशन अनिवार्य कर दिया है। दोहरे सत्यापन के बाद ही खाते से रुपए की निकासी संभव हो पाएगी। इसके अनुसार सीआरए में लॉगिन के लिए सुरक्षा के अन्य उपाय किए गए हैं। इसमें लॉगिन करने के लिए दो सत्यापन करना होगा। आपको बता दें कि सीआरए सिस्टम एक वेब आधारित प्लेटफॉर्म है। इसे एनपीएस से संबंधित कामों के लिए बनाया गया है। फिलहाल एनपीएस के सदस्यों के खाते में लॉगिन करने के लिए उपयोगकर्ता आईडी और पासवर्ड की सहायता लेनी पड़ती है। इसके जरिए ही खाते में कोई बदलाव या निकासी होती है। वहीं अब इसे आधार सत्यापन में जोड़ दिया जाएगा। हम प्रतिदिन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवाल पूछेंगे और उसके जवाब बताएंगे जो कि बीपीएससी, बिहार पुलिस दरोगा समेत एसएससी जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। सवाल इतिहास, बिहार स्पेशल, विज्ञान, current affairs और भूगोल से रहेंगे। पूछे गए पांच सवालों में आपने कितना सही उत्तर दिया है ये हमें कमेंट करके जरूर बताएं। तो हमारा पहला सवाल है, दिल्ली में किसका आयोजन बाईस से पच्चीस फरवरी तक किया जाएगा? ऑप्शन ए है पक्षी महोत्सव दो हज़ार चौबीस, ऑप्शन बी है कला एवं संस्कृति महोत्सव, ऑप्शन सी है उर्दू हेरिटेज फेस्टिवल दो हज़ार चौबीस, ऑप्शन डी है पर्यावरण दिवस दो हज़ार चौबीस। इसका सही उत्तर है उर्दू हेरिटेज फेस्टिवल दो हज़ार चौबीस। किसने खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स दो हज़ार चौबीस में पुरुषों के बास्केटबॉल में गोल्ड मेडल जीता है? ऑप्शन ए है पंजाब विश्वविद्यालय ने, ऑप्शन बी है राजस्थान विश्वविद्यालय ने, ऑप्शन सी है बिहार विश्वविद्यालय ने, ऑप्शन डी है पटना विश्वविद्यालय ने। इसका सही उत्तर है पंजाब विश्वविद्यालय ने। हाल ही में कहां पर मिस वर्ल्ड पेजेंट प्रतियोगिता दो हज़ार चौबीस शुरू हुई है? ऑप्शन ए है गोवा, ऑप्शन बी है बेंगलोर, ऑप्शन सी है मुंबई, ऑप्शन डी है दिल्ली।
इसका सही उत्तर है दिल्ली। muzaffarpur जिला होम रूल की स्थापना किसने की थी? ऑप्शन ए है जनकधारी प्रसाद, ऑप्शन बी है Chandravanshi Prasad, option C Brajkishore Prasad, option D है सच्चिदानंद सिन्हा। इसका सही उत्तर है जनकधारी प्रसाद। Bihar बंगाल से कब अलग हुआ था? ऑप्शन ए है वर्ष 1910 में, ऑप्शन बी है 1912 में, ऑप्शन सी है 1911 में, ऑप्शन डी है उन्नीस में। इसका सही उत्तर है 1912 में। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया उनके नाम है रोशन कुमार, संतोष कुमार तिवारी, राजीव कुमार, चंद्र कुमार, गोनर शर्मा, विद्यासागर, धीरज कुमार शाह, प्रहलाद महतो, पंकज कुमार दास, बाबूलाल मरांडी, विकी कुमार, अंजू कुमारी, शंकर प्रसाद, दीपू चंद्रा, नौसाद रजा, सादुल्ला पालवी, सीता कुमारी, मोहम्मद शाकिर हुसैन, संघर्ष कुमार, सुमित शर्मा, बिट्टू कुमार। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की और आज का सवाल है, Bihar में रोजगार को और बढ़ाने के लिए सरकार को और क्या कदम उठाने चाहिए? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को लाइक करना और सब्सक्राइब करना। अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।